आप तक पहुचा रहे हैं तो इस वक्त की बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं तो हापँर से बड़ी खबर है जापर पटांगा फ्राक्टरी में विसपोड का मामला सामने aja था सब्सक्राइब कर दिया है और मज़ूरों के पारीजनों को एक करोर रुपए देने की आप पर मांग उठाई जा रही है यह बड़ी खबर हादसे में अब तक बारा मज़ूरों की मौत हो चुकी है तो वही दर्जन भर से ज्यादा मज़ूर जो है वो जखमी है थाना धुला पताका फैक्टरी में विस्पोर्ट के बाद किसानों में आक्रोश देखने को मिर रहा है किसान मज़ूर संगटने कर्टरी के बाद धरना प्रदोर्शन किया है और मज़ूरों के परिषनों को आप सहायता राशी देने की मांगे भी लगतार उठाई जा रही है हास्री में से जो है यहां पर मौत का कारूबार हो रहा था और आपको बता दे कि मजदूरों के परीजनों को अब एक रुपए देनी की मांग की जारी है क्योंकि जिस तरीके से हाथसा हुआ है बारा मजदूरों ने अपनी जान गवा दी है और यहां पर CCTV फोटेज भी सामने आया था औ किसान मजदूर लगतार अब परिवार को साहता राश्री देनी की मांग भी कर रहे है तो किसान मजदूर संगटन ने फैक्टरी के बाहर धना प्रदोशन शुरू कर दिया है किसान मजदूर संगटन ने अब एक एक कर रुपे परीजनों को देनी की मांग सरकार से की है आखीर जिस तरीके से फ्रैक्टरी में काम चल रहा था, मौत का कारोबार हो रहा था, उसके लिए लाइसेंस था या नहीं, इसको लेकर जाच परताल लगतार जा रही है। प्रदोशन देते वे किसान संगटन नजर आ रहे हैं, अब साफ तोर पर अब इनकी मांगे है कि परिजनों को साहता राशी देनी चाहिए और एक कड़ रुपे देने की हाँ पर मांग की जा रही है। खबरे मिली के एक साल पहले ही इसे रेंट पर दिया गया था। सयोगी प्रवीन हमार साथ जोड़ चुके, प्रवीन जुस तरीके से हापुर में विस्पोर्ट हुआ और उसके बाद मामला तुल पकड़ चुके है। अब किसान संगटन जो है लगता धने पर बैठे वे क्या कुछ जानकारी मिल रही है। बेखें करनम में आप बता दू कि यह पहला कोई मामला नहीं है। इस परकार का हास्ता हुआ हो वृ। हापुर में और पहले ऐसे हास्ते वो चुके हैं। मगर सबसे बात इसमें एकल कर यह आ रही है। तो तहीं न कहीं जो प्रिसासर है, पुलीस है, उसकी कहीं न कहीं ला परवाई रही है। प्रकार का बड़ा हास्ता हुआ हैं तो जिस प्रकार बताया जा रहा है कि बॉलर हुआ पटा है यह केमिकल सक्षी में जो हास्ता हुआ है तो वहाँ उस प्रकार का नहीं था वहाँ जो बच्ची जो पताथा जो फोड़ते हैं वहाँ वाली जो है सामीकिरी वहाँ पूरी सी तो पहले में जो विश्कोथ हुआ जो पताथा पहले नहीं बनाए जा रहे थे उतना अधर तरीके से और फैक्ट्री जो थी वो एलेक्ट्रोनिक आइटम के लिए वहाँ पर प्रवीन और मौत के कारुबार के लिए लाइसेंस भी नहीं था और ऐसे में अब जो है इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ कारवाई की गई है फिलाल प्रवीन और जिस तरीके से किसान संगटन जो है अब लगतार धने पर बैठे वे क्या कुछ आखिर उनकी मांगे है जिए किसान संगटन है किसान संगटन है आज जो है वहाँ धर्मे पर बैठा किसान की करिवना दरजनों लोग वहाँ जो कारे करका रखा और जो नेटा से वहाँ पहूंचें और धने पर बैठ गए कि मलतूरों को एक करोड रूपे ठीक प्रविन नजर बनाया रख़ेगा आगे भी लगतार आपसे अपडेट लेते रहेंगे फिलाल तमाम जानकरी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया चली फिलाल इस बुरिटें में बस इतना है देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें इंडा नियूज